नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। एक फोटो इस समय तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है और इसको वायरल कौन कर रहा है? बड़े बड़े नेता। जी हां, आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह। दूसरी तरफ पहलवान आंदोलन में काफी ज्यादा सक्रिय रही Sakshi Malik. ये फोटो दरअसल 2019 का है और उसको अभी डाल करके ये भ्रमित करने का प्रयास किया जा रहा है कि हाल ही में जो किसानों का मुद्दा चल रहा है तो यहां पर किसानों को पीटा गया है। वो फोटो की अगर बात किया उसमें देखा जा सकता है कि वहां पर जो है किस प्रकार से शरीर पर गहरे निशान हैं चोट के, और उसको ये बताया जा रहा है कि अभी ये मारा गया है यहां पर पुलिस की तरफ से लाठीचार्ज में, जबकि सच्चाई ये है कि वो फोटो 2019 का है। सबसे पहले आपको बताते हैं संजय सिंह क्या कह रहे हैं। संजय सिंह वो फोटो डाल रहे हैं और लिख रहे हैं कि भारत के अन्नदाता हैं, इनका गुनाह ये है कि अपने अनाज का सही दाम चाहते हैं, खट्टर सरकार ने कहा अनाज का दाम मांगोगे तो जान ले लेंगे। और फोटो जो डाल रहे हैं फेक फोटो है, फेक न्यूज पैडलिंग कर रहे हैं। अब Sakshi Malik, Sakshi Malik लिख रही है कि किसानों ने सिर्फ अपनी फसलों की एमएसपी मांगी थी, लेकिन क्रूर तंत्र ने उन्हें लाठियां और गिरफ्तारियां दी। किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी की गिरफ्तारी की हम निंदा करते हैं, उनकी जल्द रिहाई हो। आंदोलन में शहीद हुए किसान की खबर ने आंखें नम कर दी। कौन सा किसान शहीद हुआ? और जो फोटो यहां पर डाले जा रहे हैं Sakshi Malik की तरफ से फेक फोटो है। एक तरफ तो मनीष कश्यप पर इतनी बड़ी कार्रवाई की जाती है, NSA तक लग जाता है, इतने महीने से मनीष कश्यप बाहर नहीं आते, और इन पर कब कार्रवाई होगी? क्या आएंगे अब नीतीश कुमार? क्या आएंगे अब काउंसिल ऑफ बिहार यहां पर आकर के बोलेगी कि ये जो है फेक न्यूज जो फैला करके यहां पर जो कह रहे हैं कि किसान की जो यहां पर शहादत हुई है उससे यहां पर धक्का लगा है। कौन से किसान की शहादत हुई? केवल और केवल झूठ। क्या यहां पर जो है हिंसा नहीं भड़काई जा रही? यहां पर वायलेंस नजर नहीं आ रहा? कपिल सिब्बल कहां, कौन सी बिल में जाकर के छुप गए अब कपिल सिब्बल? अब क्यों नहीं आकर के वो बोल रहे कि ये देखिए भड़काने का प्रयास किया जा रहा है फेक न्यूज डाल करके? संजय सिंह राज्यसभा सांसद आम आदमी पार्टी की तरफ से, वो इस तरह की हरकत कर रहे हैं, वो यहां पर झूठे फोटोज डाल रहे हैं। 2019 का फोटो है। तो आखिरकार यहां पर ये जो बार बार टूल किट की बात की जाती है, ये दोनों जो है लगभग एक ही समय में Sakshi Malik, संजय सिंह इस तरह के फोटो ट्वीट कर रहे हैं। कहां से आ रहे हैं फोटो इनके पास? ये कौन सी टूल किट का हिस्सा है? फिर जब इस पर बात की जाती है तो कहते हैं हमें देखिए क्यों टोका जा रहा है। इस प्रकार से हिंसा भड़काने का काम, और यहां पर कहा जा रहा है कि किसान की मौत हो गई। कितना झूठ फैलाया जा रहा है। क्या इससे लोगों की भावनाएं नहीं भड़केंगी? क्या इससे हिंसा को बढ़ावा नहीं दिया जाएगा? क्यों यह सब किया जा रहा है?
आखिरकार 2024 से पहले क्या प्रयास है देश में? लगातार इस तरीके की चीजें, झूठी न्यूज डालना, झूठे फोटोज डालना। अब वो फोटो की असलियत क्या है वो आपको दरअसल सबसे पहले मैं बता दूं। यहां पर गौरव भाटिया वो भी उसको लेकर के ट्वीट कर रहे हैं। गौरव भाटिया कह रहे हैं कि झूठी मक्कार आम आदमी पार्टी, झूठे मक्कार उसके लीडर, सुधर जाओ। अब ये फोटो जो है ये 17 जून 2019 का है। सिख संघर्ष ने उसको लेकर के ट्वीट किया था उस समय। वो फोटो जो है कि एक सिख ऑटो ड्राइवर और उसका बेटा जो है उनकी लड़ाई हुई मुखर्जी नगर पुलिस स्टेशन के बाहर 2019 में लड़ाई हुई। लड़ाई को लेकर के ही वो आपस में जो लड़ाई हुई उसके वो निशान है, चोट के निशान है। 2019 की खबर है। और इसको संजय सिंह क्या यहां पर बोल रहे हैं? संजय सिंह बोल रहे हैं कि ये भारत के अन्नदाता हैं, इनके गुनाह ये है कि अनाज का सही दाम चाहते हैं। बता रहे हैं कि आज ये हुआ, लाठीचार्ज में मारा गया इनको हरियाणा पुलिस की तरफ से। और यही Sakshi Malik भी कह रही हैं। इतना बड़ा झूठ फैलाने का, और कुछ लोग जो शुरू में नहीं जानते थे इस फोटो की सच्चाई को, वो भी उनका समर्थन कर रहे हैं। लेकिन बाद में जब लोगों ने इसको वेरीफाई करना शुरू किया, जब फैक्ट चेक होना शुरू हुआ, फिर पता लगा ये तो फोटो पुराना है। और फैक्ट चेक की बात अगर सामने आती है तो मोहम्मद जुबैर कुछ क्यों नहीं बोल रहे हैं इस पे? इस पर एकदम शांत है, लोग प्रतिक्रिया दे रहे हैं उनको। कहां चले गए अब मोहम्मद जुबैर? अपने आप को दावा करते हैं मैं फैक्ट चेकर हूं, मैं असलियत लाता हूं। ये असलियत क्यों नहीं ला रहे अब दुनिया के सामने? क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं एक सेगमेंट को खुश करना चाहते हैं। बहरहाल यहां पर लोगों की क्या प्रतिक्रिया आ रही है वो भी आपको बता दें। संजय सिंह ने जो ये ट्वीट किया है इस पर एक सागर कुमार है, वो कह रहे हैं कि संजय सिंह पर NSA लगाइए, ये फेक न्यूज फैला रहे हैं तो आपकी सरकार है, जेल में डालिए संजय सिंह जैसे मक्कार को। ये इसलिए कहा जा रहा है कि मनीष कश्यप पर जब NSA लग सकता है फेक न्यूज के लिए कहा जा रहा है, फिर संजय सिंह पर क्यों नहीं? संजय सिंह को झूठ क्यों? और यही आम आदमी पार्टी के नरेश बालियान, वो तो उस फेक न्यूज के लिए मनीष कश्यप को आतंकवादी बता चुके हैं। क्या वही नरेश बालियान अब संजय सिंह को आतंकवादी कहेंगे? क्या इन पर एक्शन लेने की बात कहेंगे नरेश बालियान? क्यों चुप है नरेश बालियान अभी? क्यों आम आदमी पार्टी इस पर चुप है जो फेक न्यूज संजय सिंह फैला रहे हैं? और ये पहली बार नहीं है जब इस तरह की झूठी न्यूज फैलाई जा रही है, इससे पहले भी लगातार पिछले कुछ सालों से ये सब हो रहा है। झूठी न्यूज फैला दो, जनता को भड़का दो, यही काम है। कैसे बढ़ेगा फिर देश आगे अगर ऐसे राजनेता होंगे जो खुद ही झूठी खबरें फैलाने का काम करेंगे। वहीं श्वेता पांडे वो कह रही हैं कि ये भारत के इतिहास में सबसे चोर पार्टी के नेता है संजय सिंह के लिए। इनका गुनाह यह है कि पुरानी न्यूज शेयर कर हिंसा भड़काना चाहते हैं। अरविंद kejriwal का इनको आदेश है कि सोशल मीडिया पर फेक न्यूज फैलाते रहो वरना जान ले लेंगे। ये देखिए, ये जो कहा उन्होंने, वरना जान ले लेंगे। कहां से इनके पास ये स्टेटमेंट सामने आ रही है?
उसके अलावा संजय तीर्थवानी, वो कह रहे हैं कि ये Sanjay Singh fake news फैलाकर माहौल खराब करना चाहता है। मनीष सिंह है, वो कह रहे हैं कि चार साल पहले की फोटो को अभी का बताकर आखिरकार ये संजय सिंह क्यों हिंसा फैलाने में लगा? क्या इसका जवाब संजय सिंह देंगे, अरविंद kejriwal देंगे? क्यों झूठ यहां पर परोसा जा रहा है जनता को, किस लिए? क्या हासिल करना चाहती है इससे आम आदमी पार्टी, क्या हासिल करना चाहती है इससे Sakshi Malik, ये फेक न्यूज डाल करके उसको कुछ और 2019 की फोटो आपसी लड़ाई को उसको बता करके देखो ये तो पुलिस ने पीटा है इनको। नयन भी यही चीज कह रहे हैं कि अगर मनीष कश्यप पर NSA लगाया गया है तो फिर ये जो ट्वीट है ये क्लियरली बता रहे हैं कि कैसे जो है प्रोवोकेशन जो है यहां पर की जा रही है, सीधे तौर पर देखा जा रहा है। तो इस पर जो है फेक न्यूज का क्यों यहां पर अब हल्ला नहीं कर रही बिहार सरकार या फिर तमाम ऐसे नेता जो मनीष कश्यप के विरोध में बोल रहे थे। वहीं Sakshi Malik ने जो डाला है इसको लेकर के ऋषि बागरिया लिख रहे हैं कि कितना झूठ बोलोगी आप, जो इज्जत थी आपके लिए वो भी पूरी तरह खत्म हो गई। लगातार पहलवान आंदोलन वो देखा किस तरीके से उसकी सक्रियता कम होती गई और धीरे धीरे खुलासा होने लगा। वो नाबालिग जो कह रही थी पाक्सो के लिए, यौन शोषण के लिए, अब उसने बयान भी बदल दिया है, भेदभाव का आरोप लगाया है। यौन शोषण नहीं हुआ, भेदभाव हुआ है। और वही यौन शोषण पे पिछले कितने महीनों से कितना हल्ला जो है यहां पर किया हुआ है कुछ गिने चुने किसान संगठनों ने सो कॉल्ड, और अब पता लग रहा है कि नहीं वो तो भेदभाव था कि उसे चांस नहीं दिया, किसी और को चांस दे दिया। ये खुलासा हो रहा है। अब अब निकलेंगे ये बाहर। अब इसीलिए क्योंकि मुद्दा कन्वर्ट करना, आंदोलन तो करना ही है। अब दिख रहा है कि पहलवानों वाला आंदोलन जो है वो अब यहां से सुलझता जा रहा है, वहां पर तो कुछ होगा नहीं, तो अब जो है कुछ और करो, कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके जो है आंदोलन को जिंदा रखना है। न्यूज अरेना इंडिया भी इसको लेकर के डाल रहा है फेक न्यूज अलर्ट, जो फोटो डाली Sakshi Malik ने कि जो फोटोज यूज की जा रही हैं ये पुरानी है, ये चाहती हैं जानबूझ करके कि स्टेट में राइट्स हों इस हिसाब से, इसलिए जनता को भड़काया जा रहा है। एक और यूजर वो यहां पर कह रहे हैं सारी रिस्पेक्ट जो है इनके लिए अब जा चुकी है, ये फेक न्यूज लगातार डाल रहे हैं, इनके प्रोटेस्ट को कौन सपोर्ट करेगा, ऐसे शर्म करनी चाहिए इनको, झूठा इतना प्रचार कर रहे हैं। वहीं रिनीति चैटर्जी पांडे वो यहां पर उन्होंने लिखा है कि Sakshi Malik जी जो फोटो डालकर अपने टूल किट गैंग वालों से रिट्वीट करवा रही हो, उनसे कहना है फोटो 2019 की है, दिल्ली के ऑटो ड्राइवर के साथ मारपीट वाली घटना की है। जैसे ये फोटो तुम्हारे द्वारा डाला गया है वैसे ही पहलवानों का आंदोलन भी झूठा है, जैसे ये फोटो झूठा है। अब पूरी खबर हमने आपको बताई, इस, आप, इसको लेकर आपका क्या कहना है, वही संजय सिंह डाल रहे हैं, वही Sakshi Malik डाल रही है। इस पर आपकी जो भी प्रतिक्रिया आप हमारे से कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।